नमस्कार आप देख रहे हैं स्वदेश लाइब और मैं हूँ आपके साथ अन्यूट नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर भारत की अध्यक्षता में G20 के विदेश मंत्रियों की बैठक और चारिक रूप से कल्दिली में शुरू होगी गुरुग्राम ने भ्रष्टा चार रोधी कारे समुह की बैठक को केंद्रिय मंत्री डॉक्टर जी तेंद्र सिंग संबोधित करते हुए बोले दुई पक्षिये समनवे जडिल प्रक्रिया है और विदेशी आर्थिक अपराधियों के मामले सुझाने में बाध़क बनती है प्रधान मंत्री राई सीना डायलोग के आठवे संसकरन का उठगाटन करेंगे यह चार मार्च तक चलेगा प्रधान मंत्री ने दिबडुगड में संपनुही गंगा विलास कूज यात्रा की सराहना की बतादें की कूज को 27 नदियों से 5 भार्पिये राज्यों और बांगलादेश होते हुए 1200 किटोमीटर से अधिक की यात्रा तैगरनी थी 36 गड़ विधान सभा का बजट सत्र राज जिपाल के अभी भाशन के साथ शुरू हुआ मद्ध प्रदेश के वित्त मंत्री जगदी सिदेवडा ने आज पहला यी बजट पेश किया बजट में महिलाओं को दी गई प्रात्मिंता बदादें कि मुख्यमंत्री शिवराद सिंग चोहान ने कहा कि ये आत्म निर्भर मद्ध प्रदेश बनाने का बजट है तत्ना के जेंट गोदाम में धीशन आग लगने से काला हुआ आसमान इन दोर में खेले जा रहे बॉर्डर कावसकर ट्रॉफी के तीसरे टेस्ट मैच में भारतिय टीम 109 रन पर सिबट गई रनवीर कपूर, सिधार्त, मलोत्रा, वरुन धवन और सोनाक्षी सिनहा जन्द ही OTT प्लाटफॉर्म पर नज़र आएंगे